तो हे गाइस व्हाट्सअप और बहुत ही बढ़िया न्यूज़ BGMI के नए अपडेट जो कि ड्रैगन बॉल जी का अपडेट है, वो जो कि हम लोग के प्ले स्टोर पे आ चुका है, उस अपडेट के साथ साथ BGMI officially 90 FPS support कर रहा है। एंड हम लोग उस 90 FPS को अपने ब्लूस्टैक और msi app player पे एनेबल कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए तुम्हें एक छोटा सा ट्रिक लगाना पड़ेगा और वो ट्रिक बहुत ही सीक्रेट ट्रिक है, तुम्हें कोई बताने वाला है नहीं, क्योंकि तुम्हें पता है कि अगर हम लोग सेटिंग्स पे जाके डिवाइस पे जाके जब फ़ोन होता है उससे अगर हम लोग सैमसंग एस ट्वेंटी अल्ट्रा रखें तो उससे 90 FPS आएगा, अभी अपडेट में आएगा, लेकिन तुम्हें टेन एटी पी रेजोल्यूशन नहीं मिलने वाला है। और अगर टेन एटी पी के लिए तुम अगर जी एफ एक्स टूल यूज़ करोगे तुम्हारा I D ban होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है कि ब्लूस्टैक वालों ने खुद बोला कि जी एफ एक्स टूल यूज़ कर रहे हुए बैन हो रहा है। तो आज मैं जो ट्रिक बताने वाला हूँ उसमें तुम बिना जी एफ एक्स टूल के और बिना कोई फाइल को छेड़े 90 एफ पी एस ऑफिशियल आ सकता है तुम्हारे ब्लूस्टैक और एम एस आई प्लेयर के अंदर। तो उसके लिए एक छोटा सा ट्रिक है, तो चलो बिना कुछ देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं अब। तो सबसे पहले हम लोग क्या करना कि अपना msi app player या फिर ब्लूस्टैक का जो तुम्हारा प्लेयर है उसे ऑन कर लेना। जैसे मैंने अपना msi app player यहाँ पे ऑन करके रखा हुआ है। मैं जो सेटिंग्स बता रहा हूँ ना, सिर्फ वो सेटिंग्स को कॉपी कर लेना, तुम्हें confirm ten eighty P ninety F P S जो कि तुम्हारा ऑफिशियल 90 एफ पी एस है वो आने वाला है। तो तुम्हें पता है कि सबसे पहले हम लोग को प्ले स्टोर पर जाके अपना BGMI को पहले अपडेट कर लेना। अपडेट करने के बाद हम लोग को जाना है सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पे जाने के बाद यहाँ पे तुम जो सेटिंग्स से कॉपी कर लेना, high four G B RAM रख लेना, कस्टम आठ जी बी मतलब आठ कोर तुम यहाँ पे रख सकते हो। हाई परफॉर्मेंस ये तुम्हें एनेबल करना पड़ेगा guys, enable high frame rate को करके इसको लॉक कर देना तुम 90 एफ पी एस पे। मैंने 90 पे रखा है, तुम 240 पे कर सकते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता उससे। तुम 90 एफ पी एस क्योंकि हम लोग को मैक्सिमम मिलेंगे, तो मैं बोलूँगा कि 90 ही रखो, स्टेबिलिटी थोड़ी सी बढ़ती है इससे। डिस्प्ले पे जाके सेम सेटिंग तुम्हें गाइस यहाँ पे ऐसे मैंने रखा है वैसे ही रखना है। और उसका डिस्प्ले पे जाके तुम्हें क्या करना है, यहाँ पे रेजोल्यूशन को ये रखना है। देखो टेन एटी पी रेजोल्यूशन है nineteen twenty into ten eighty P, इसे तुम्हें रखना होगा यहाँ पे, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। And pixel density two forty five रखना, टू फोर्टी रखना, एंड इंटरफेस स्केलिंग जो है हंड्रेड परसेंट रखना है इसे। ग्राफिक्स, ग्राफिक्स पे जाके तुम्हें क्या करना है, परफॉर्मेंस पे रखना, ओपन जी एल रखना, इंटरफेस को भी, इंटरफेस जो भी है इसे भी तुम्हें ओपन जी एल रखना है, तुम्हें कोई ऑटो या फिर डायरेक्ट एक्स नहीं रखना, तुम्हें ओपन जी एल रखना है। ओपन जी एल बहुत ज़्यादा स्टेबल है, मैंने इसको अच्छे से एक्सप्लेन किया मेरे पीछे वाले वीडियो में, तुम चाहे तो उस वीडियो को जाकर देख सकते हो कि ओपन जी एल किस काम के लिए आता है। बेसिकली तुम्हारा ग्राफिक कार्ड यूज़ करते हो ओपन जी एल, तुम्हारे पास अगर कोई भी ग्राफिक कार्ड है, दो जी बी रैम, तीन जी बी वी रैम या फिर चार जी बी वी रैम वाला, तो ओपन जी एल रखो, बहुत ही अच्छा चलेगा गेम, बहुत ही स्मूथ चलेगा। एंड अगर ग्राफिक कार्ड है जी पी यू यूज़ तो इसे एनेबल कर लेना तुम। एंड ए एस टी से टेक्सचर को हमेशा डिसेबल रखना है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ गाइस हम लोग को क्या करनी है, फ़ोन पे जाना। फ़ोन पे जाने के बाद ठीक है, हम लोग को यहाँ पे जाना क्रिएट एक कस्टम प्रोफाइल। देखो सिर्फ यही एक इकलौता सेटिंग है जिसके वजह से तुम्हें टेन एटी पी रेजोल्यूशन मिलेगा, वो भी 90 एफ पी एस के साथ।
इसके अलावा अगर तुम यहाँ पे कोई भी रखोगे सैमसंग S21 ultra या फिर S20 ultra, अगर कुछ भी रखोगे तुम्हें टेन एटी पी रेजोल्यूशन नहीं मिलने वाला। तुम्हें भले 90 एफ पी एस मिल जाए लेकिन तुम्हें टेन एटी पी रेजोल्यूशन नहीं मिलेगा। तुम्हें गेम बहुत ही पिक्सलेटेड एंड ग्राफिक्स बहुत ही गंदी दिखाई देगी। तुम्हें क्या करना है, क्रिएट ए कस्टम प्रोफाइल पे क्रिएट करना। जैसे मैंने लिखा है मैन्युफैक्चर हुआवे होगा, brand P five P fifty pro and model जो होगा J I D A L fifty. देखो सेम ऐसे रखना। यहाँ पर तुम्हें एक स्पेस देना है, स्पेस के बीच में एक तुम्हें माइनस का साइन है, देख लो पूरा एग्जैक्ट तुम्हें ऐसे ही रखना है। सेम यही सेटिंग्स डालना है गाइस तुम्हें, तब जाके ten eighty P ninety F P S आने वाला है। एंड एक और चीज़, थोड़ा सा लैग कम होने के लिए प्रेफरेंस पे जाके ये सारी जितनी भी चीज़ें इसे ऑफ कर देना, इसे allow M S I app player to connect with Discord इसे ऑफ करना है, एंड क्रिएट डेस्कटॉप, ये सारी चीज़ों को ऑफ करके तुम सेव कर लेना। अब देखो, अब हम लोग गेम को ओपन करते गाइस, तुम्हें लाइव दिखाऊंगा एफ पी एस मेरे कितने आ रहे हैं। हालांकि मेरा रिकॉर्डिंग हो रहा है तो मेरे थोड़े से फ्लक्चुएट होंगे क्योंकि मेरा जो ग्राफिक कार्ड है वो seventy percent O B S use कर रहा है। जैसे मैं तुम्हें दिखा सकता हूँ कि मेरा जो ग्राफिक कार्ड है वो सेवेंटी परसेंट यूज़, लगभग फोर्टी परसेंट, देखो फोर्टी सिक्सटी फाइव ये तुम्हारा ओ बी एस ही यूज़ कर रहा है। देखो, तो इस वजह से तुम्हें थोड़े से फ्रेम ड्रॉप दिखाई देंगे, लेकिन अगर तुम रिकॉर्डिंग नहीं कर रहे हो तो तुम्हारा बहुत ही अच्छा चलने वाला है गेम, बहुत ही ज़्यादा अच्छा चलने वाला है। तो ये देखो, मैं अब इसे फुल स्क्रीन कर दे रहा हूँ तुम्हें दिखाने के लिए कि आखिरकार गेम में एफ पी एस कितने आ रहे हैं, ठीक है। चलो वो चेक करते हैं अभी। तो ये हम मैंने अपडेट कर लिया, अब दिखाता हूँ। ये देखो सेटिंग पे मैंने गया, ग्राफिक्स, ये देखो स्मूथ एंड 90 एफ पी एस यहाँ पे आ चुका है। ये पहले गाइज नहीं था, लेकिन अभी आया नया नया अपडेट के बाद स्मूथ एंड 90 F P S. Lobby पे जाकर स्मूथ एंड 90 एफ पी एस को रख लेना, यहाँ पे, यहाँ पे कलरफुल रख लेना, यहाँ पे सिंपल इसे सेव कर लेना, ठीक है। एंड इसके साथ मैं तुम्हें दिखाता हूँ अभी एफ पी एस मेरे कितने आ रहे हैं ट्रेनिंग ग्राउंड पे जाके, ठीक है। एंड जो थोड़ी सी की मैपिंग के ग्लिच है यार स्मार्ट की में, उसे हम लोग फिक्स करेंगे अभी जाके, वो भी दिखाऊंगा की मैपिंग फिक्स का एक बेसिक सा बता दूंगा आइडिया की मैपिंग कैसे फिक्स करें हम लोग। एंड इसके बाद ये देखो, ये हम लोग का गेम लॉन्च हो चुके हैं। अब एफ पी एस काउंट करना गाइज, मेरा एफ पी एस देखो कितना कांस्टेंट 84, मेरा रिकॉर्डिंग हो रहा है तो इसलिए इतने 87, फिर भी 80 के प्लस रह रहा है। देख रहे हो गाइस, अभी देखो अभी थोड़ा धीरे धीरे स्टेबल हो रहा है, तो 85 के ऊपर एफ पी एस रह रहा है। ये देखो 85 के ऊपर एफ पी एस रह रहा है। तो गाइस एक चीज़ है कि जब तुम ओपन करोगे ना गेम को, तो तुम्हारा ये जो रहेगा वो तुम्हारा स्मार्ट पे रहने वाला है, जो तुम्हारा कंट्रोल है बेसिकली वो तुम्हारा स्मार्ट पे रहने वाला है। तो तुम्हें क्या करना है, यहाँ पे जाके स्मार्ट को हटा के तुम्हें क्या करना है, टेन टेन एटी पी स्टैंडर्ड रख लेना, ठीक है। टेन एटी पी स्टैंडर्ड तुम्हें रख लेना है। और मैं बताता हूँ कि बाकी जो थोड़ी और बेसिक जो सेंसिटिविटी सेटिंग्स है, सेंसिटिविटी और बाकी जो तुम्हारी कंट्रोल्स की मैपिंग है वो भी तुम्हें बता दूंगा। तुम्हें सिंपल क्या करना है, स्कीम पे जाके टेन एटी पी स्टैंडर्ड तुम्हें रख लेना ये चीज़ें, ठीक है। एंड टेन एटी पी स्टैंडर्ड रखने के बाद तुम्हें अब क्या करना है, तुम तुम्हें सबसे पहले एक तो हम लोग का हो गया ये देखो सारी चीज़ें अच्छे से काम करी है। एंड एक और चीज़ तुम्हें क्या करना पड़ेगा, सेटिंग्स पे जाके तुम्हें कस्टमाइज बटन पे जाके व्हीकल में ये सेकंड वाला रखना, क्योंकि टेन एटी पी स्टैंडर्ड जो होता है वो इस सेकंड वाले पे काम करता है व्हीकल के लिए, नहीं तो बाकी में काम नहीं करेगा। और कैरेक्टर में ये रख लेना, ठीक है, पहला वाला ही वही चीज़ है। मैं तुम्हें अब दिखाता हूँ गाड़ी चला के ये गाड़ी कैसे चल रही है, ठीक है। सारी चीज़ें अच्छे से काम कर रही है, एकदम परफेक्ट गाइस काम करे। टेन एटी पी स्टैंडर्ड पे रखना एकदम परफेक्ट काम करेगा, ठीक है। लेकिन हाँ, टेन एटी पी में एक दिक्कत ये है कि तुम्हारा जो माउस का स्क्रॉल होता है ना वो काम नहीं करता है, तो उसका भी मैंने एक फिक्स जुगाड़ तो निकाला है, वो दिखाऊंगा अभी। देखो जैसे मैं यहाँ पे कार में बैठ रहा हूँ, ठीक है, ये देखो एफ से बैठ रहा है, ठीक है, ये देखो आगे भी जा रहा है, नहीं पीछे सब चीज़ हो रहा है, देखो पीछे जा रहा है, ठीक है, ये सारी चीज़ें हो रही है गाइस यहाँ पे एकदम। और एफ से एग्जिट भी हो रहा है, देख रहे हो, और शिफ्ट से बूस्ट भी हो रहा है हम लोग का, ये देखो सारी चीज़ें हो रही है हमारी, ठीक है। अब तुम्हें एक सीक्रेट सा ट्रिक बताता हूँ गाइस, ठीक है, जिससे तुम सीक्रेट सा ट्रिक है जिससे तुम ये जो जूम वाली चीज़ है ना, जूम वाली, ये देखो, इसे तुम ऊपर नीचे ये माउस स्क्रॉल से ही कर सकते हो, क्योंकि टेन एटी पे स्टैंडर्ड पे ये जो माउस वाला स्क्रॉल होता है ना, ये काम नहीं करता है। इस ट्रिक से तुम्हारा माउस का स्क्रॉल वाला फंक्शन है ये काम करने लगेगा इस, ठीक है। और रिकॉल जो कितनी अच्छी काम कर रही है ये। तो सबसे पहले तुम्हें इस चीज़ को ट्रिक करने के लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तुम क्या करो, सेटिंग्स पे यहाँ पे जाओ एंड अब यहाँ पे तुम्हें क्या करना है, बेसिक पे जाके स्कोप मोड को तुम मिक्स पे रख दो। मिक्स पे रखने के बाद एफ इलेवन प्रेस करो। देखो एक और चीज़ है, तुम्हें मैंने बताना भूल गया, मिस कर दिया मैंने। तुम जब इसे कस्टमाइज एडिट करोगे ना तो कंट्रोल एडिटर में जाना, ठीक है, यहाँ पे तुम्हारा इनिशियली एफ वन रहेगा, ठीक है, इसे तुम क्लिक करके कंट्रोल दबा देना, ठीक है, बस तुम्हें ये करना है। एंड रही बात इस चीज़ की, ठीक है, इसके लिए तुम्हें क्या करना है, इसके लिए तुम्हें करना ये है कि सबसे पहले स्कोप ऑन कर लेना। स्कोप ऑन करने के बाद ये एडजस्ट वाले पे क्लिक करना एक बार, माउस अनलॉक करके। अब तुम्हें जो ये दिख रहा है, तुम्हें अब अब इस टाइम पे अब कंट्रोल गेम कंट्रोल को यहाँ पे ओपन करना है, कंट्रोल एडिटर को ऑन करना है। ऑन करने के बाद तुम्हें सिंपली क्या करना है, यहाँ पे ऐसे मैं यहाँ पे सब चीज़ें हटा देता हूँ अभी, तो मैं दिखाता हूँ कि कैसे करनी सारी चीज़ें। मैं यहाँ से हटा दिया सारी चीज़ें, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्रॉस जो दिख रहा है, यहाँ पे तुम कोई भी की डाल दो, शिफ्ट मत डालना, नहीं तो फिर तुम्हारा क्या होगा कि तुम जब स्प्रिंट करोगे ना तो उस समय माउस स्टक होने का प्रॉब्लम होता है। तो शिफ्ट के अलावा कोई भी की डाल देना। जैसे मेरे माउस में एक्स्ट्रा बटन्स हैं, दो एक्स्ट्रा बटन है, तो मैं वो एक्स्ट्रा बटन को यहाँ पे डाल रहा हूँ, ठीक है। जो तुम्हारा साइड में होते हैं ना गेमिंग माउस पे एक्स्ट्रा बटन, मैं उसे यहाँ पे डाल दिया। अब तुम्हें क्या करना है, यहाँ पे जो ऊपर दिख रहा है, ऊपर एक्स सिक्स के थोड़ा सा नीचे तुम्हें क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना और माउस का जो स्क्रॉल कर देना ऊपर, माउस का जो स्क्रॉल किया होता है उसे ऊपर स्क्रॉल कर देना, तो माउस व्हील अप यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। सेम तुम्हें नीचे क्या करना है, इस जगह पे क्लिक करना और माउस स्क्रॉल डाउन कर देना, ठीक है। ये करने के बाद तुम्हें सिंपली क्या करना है, यहाँ पे सेव कर देना है एंड सेव करने के बाद इसे बंद कर देना। अब देखो मैं तुम्हें दिखाता हूँ ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ठीक है। ये देखो इसके इसे करने के बाद तुम्हें क्या करना है, सेटिंग पे जाना है, कंट्रोल पे जाना है। अब यहाँ पे स्कोप को वापस से होल्ड कर देना और इसके बाद ये देखो अब मैं जैसे ये ओपन कर रहा हूँ, अब मैं माउस का वो बटन दबाया, अब देखो माउस का स्क्रॉल व्हील ऊपर कर रहा हो तो वो ऊपर जा रहा है और नीचे कर रहा हो तो नीचे जा रहा है, देख रहे हो पूरा अच्छे से काम कर रहा है गाइस। तो तुम्हें कोई दिक्कत नहीं है कि अगर तुम्हारा अगर माउस का स्क्रॉल व्हील काम नहीं कर रहा तो उसका भी मैंने जुगाड़ लगा दिया है। और बाकी रही स्मार्ट की की, तो उसके लिए हम लोग एक ही चीज़ कर सकते हैं कि हम लोग एम एस आई या ब्लूस्टैक या नेक्स्ट अपडेट का वेट कर सकते हैं, जिससे वो लोग खुद ब खुद स्मार्ट की को फिक्स कर दे मैपिंग को। लेकिन तब तक जब तक अपडेट नहीं आ रहा हम लोग को क्या करना पड़ेगा, यहाँ से जैसे मैंने बोला टेन एटी पे स्टैंडर्ड रख लेना और सारे यही सेटिंग्स को कर लेना, जिससे तुम्हारा गेम बहुत ही ज़्यादा अच्छा चलेगा, तुम्हारा स्क्रॉल की पूरे अच्छे से काम करेगा। तुम्हें यही सेटिंग्स रखना है। और देखो एफ पी एस चेक करो कितने कांस्टेंट एफ पी एस आ रहे हैं, ठीक है। तो मैं अब इसे गेम यहाँ पे इसे डिसेबल कर देता हूँ, ठीक है। तो सारी चीज़ें अच्छे से काम करिए गाइस। ये देखो पूरा कंट्रोल सब चीज़ काम कर रहा है, स्कोप वाले भी काम कर रहे हैं और बैक भी यहाँ पे काम कर रहा है, ठीक है। सारी चीज़ें अच्छे से काम कर रही है और रिकॉयल भी अच्छ-, रिकॉयल भी तगड़ा है गाइस, रिकॉयल भी तगड़ा है। और मैं तुम्हें एक और टिप बताना चाहता हूँ, ठीक है, एक और छोटा सा ट्रिक है ये, ठीक है। अगर तुम्हें अच्छे से रिकॉयल कंट्रोल करना है ना, तो ये देख रहे हो यहाँ पे गेम कंट्रोल में जाके ये देखो एक्स और वाई जो है, तुम्हें हमेशा वाई को एक्स से ज़्यादा रखना है, ठीक है। अगर तुम ये ज़्यादा रखोगे ऐसे, एक्स वाई को ज़्यादा रखोगे एक्स से, तुम्हें रिकॉयल कंट्रोल करना बहुत ही ईजी हो जाएगा, क्योंकि जो ये ऊपर नीचे की जो मूवमेंट होती है ना, ये वाई एक्सिस पे होती है और ये एक्स एक्सिस पे होती है। तो अगर तुम ये मूवमेंट को ज़्यादा करोगे तो तुम रिकॉयल कंट्रोल भी तुम्हारा ईजी होगा, क्योंकि रिकॉयल कंट्रोल तो हम लोग को इस एंगल में करना होता है ना। तो ये थी छोटी सी ट्रिक। तो गाइज ये सारी सेटिंग को करना, तुम्हें 90 एफ पी एस कन्फर्म आएगा, ठीक है। और हाँ, हो सकता है कि तुम्हारा जैसे तुम अगर वो डिवाइस को चेंज करोगे फ़ोन को जो हुआवे वाला, तुम्हारा एक या दो बार गेम क्रैश करे, कोई दिक्कत नहीं है। अगर गेम क्रैश कर रहा है, वापस से एम एस आई या ब्लूस्टैक को रिस्टार्ट करना, गारंटी देता हूँ वापस से जब तुम रिस्टार्ट करोगे तो तुम्हारा गेम पूरा 90 एफ पी एस बिना क्रैश के साथ चलेगा। तो ये थी गाइस आज की वीडियो, पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और चैनल पर तो चलो सब्सक्राइब करो। तो और अपडेट लाता रहूँगा मैं एम एस आई ब्लूस्टैक से जुड़े हुए। तो तब तक के लिए बाय बाय।